हेलो दोस्तों, सीताराम दोस्तों। तो सीताराम इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि रामलला आने वाले हैं और हमारे मंदिर के यहाँ पे ना सफाई चल रही है स्वागत के लिए। और दोस्तों आप सभी कैसे हो? आई होप सभी अच्छे ही होंगे, खुश होंगे दोस्तों। तो आप सभी का न्यू ब्लॉग में स्वागत है। और आप मैं अपने ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग मंदिर से ही की हूँ दोस्तों, क्योंकि संडे का दिन था और मैं सारे काम करके यानी घर के कुछ काम करके ही ना मैं मंदिर आ गई थी। मेरी घर की पूजा हो गई थी दोस्तों। और ना रामलला की तैयारी चल रही है, मंदिरों की सफाई चल रही है और सभी जगहों में ही चल रही होगी दोस्तों। तो बस यहाँ पे मैं मंदिर से आते ही ना मेरे जो कपड़े थे ना, नाश्ता वास्ता मैं करके आ गई थी फैलाने के लिए। और संडे का दिन होता है यानी बिजी दिन हम हाउसवाइफों के लिए, हर इंडियन मॉम के लिए, क्योंकि ना संडे के दिन छुट्टी वाला दिन होता है। तो उस दिन बच्चों के जो भी कपड़े होते हैं ना स्कूल वाले, वो सब धुल ही जाते हैं आराम से। और उस दिन थोड़ा सा टेंशन तो नहीं होती है, लेकिन ना सफाई कुछ ज़्यादा ही होती है, यानी हमारा वैसा ही दिन चलता है, यानी संडे का दिन में ना काफ़ी काम होते हैं हम सबका। तो बस यहाँ पे ना बच्चों के जितने भी स्कूल वाले कपड़े थे ना मैंने धो दिए थे। और धूप अच्छी खासी निकली थी, लेकिन जो कनकनी वाली है ना, जो हाथ में पैरों में जो कनकनी टाइप की लग रही थी ना, वो थी ही दोस्तों, क्योंकि कनकनी काफ़ी है और ना शीतलहरी टाइप की शीत वाली ना ठंड है। तो नीचे आ गई थी दोस्तों। और यहाँ पे हो रही थी लंच की तैयारी। और दोस्तों हर जगहों में राम के स्वागत के लिए मंदिरों में बाजा और काफ़ी धूमधाम चल रही है। तो आप सभी को रामलला के आने के शुभ अवसर पर हार्दिक शुभकामनाएं। तो दोस्तों यहाँ पे किचन आ गई थी खाना बनाने के लिए। और संडे का दिन था ना, इनके पापा ना लेके आए थे पनीर, उनको आज प्लानिंग उधर से ही करके आए थे कि मुझे मिक्स पनीर खाना है, तो सारी चीज़ लेके ही आए थे। और मैंने रेसिपी शेयर भी की है, तो मैं यहाँ पे रेसिपी शेयर नहीं कर रही थी। मसाले मैंने सारे रेडी करके पीस लिए थे और वो मैं फ्राई कर रही थी। एक तरफ दाल भी चढ़ा दी थी। तो आज होता है ना संडे का दिन होता है ना सबकी फरमाइशों का दिन, तो इनके पापा के मिक्स पनीर यानी इनको खाने का मूड था, तो वो सारे चीज़ों को लेके आए थे, तो मैं वही बना रही थी। और मेरा ना यही पनीर रेडी भी हो रही थी, तो मैंने सारी तैयारी भी कर ली थी। और हम हाउसवाइफ ना यदि आदत में अपने ये चीज़ हमेशा रखें ना कि काम के साथ साथ ना सफाई भी करते जाए ना, तो हमारा किचन क्या कोई भी चीज़ गंदी नहीं होती है। हमें ये चीज़ हमेशा अपनानी चाहिए, चाहे किचन हो या घर के काम हो। तो लगे हाथ सारे कामों को हम एक साथ करते हैं ना, तो हमें समय की तो बचत होती ही है और काम भी अच्छा सा हो जाता है और गंदगी भी नहीं होती है। तो यहाँ पे मैं ना मिक्सर को साफ़ कर रही थी, तो मैंने यहाँ पे मसाले पीसने के बाद ना कॉलिन से अच्छे से मैंने इसको साफ़ कर दिया था।
ऐसे तो मैं गीले कपड़े से साफ़ कर लेती हूँ, लेकिन ना कभी-कभी सप्ताह में थोड़े बहुत मैं कॉलिन से अच्छा से इसको साफ़ कर देती हूँ, अच्छी खासी चमक भी जाती है। हमारे हाथ पर ही सारी चीज़ों को ना डिपेंड करता है, हम लेडीज़ों के हाथ से ही, क्योंकि किचन का सामान हमें ही सुरक्षा से और साफ़ सुथरा रखना ही पड़ता है। तो बस हम लेडीज़ों पर निर्भर ही होती है। तो बस देख सकते हो मेरी ना यहाँ पे मिक्सर काफ़ी अच्छा से साफ़ सुथरी हो गई थी और ना इसको स्पून की हेल्प से नीचे वाले जो पार्ट्स होते हैं ना उसमें मैंने चम्मच से अच्छे से कपड़े से साफ़ कर दिया था। अच्छी खासी साफ़ भी हो जाती है और मेरी ऐसे ही सफाई थोड़ी बहुत चलती है। तो लगे हाथ सारे काम यदि हम करते रहें ना, हम गृहणियाँ लगे हाथ काम करें ना, ये आदत हमेशा रखने से हमारा किचन क्या सब चीज़ साफ़ सुथरा ही मिलेगा। तो हमें ये आदत हमेशा रखनी चाहिए और इससे काम की भी बचत होती है। यानी ना हमें इसके लिए ना कोई एक्स्ट्रा टाइम भी नहीं निकालना पड़ता है कि मुझे इसे साफ़ करना है। लगे हाथ ये साफ़ भी हो जाती है, खाना भी बन जाते हैं और ना हमारे चीज़ भी चमकती रहती है। तो ऐसा ही होता है। और मैंने ना जो मिक्सी वाली कटोरी है ना उसको भी मैंने साफ़ कर दिया था, बस और उसको खिड़की के पास मैं दे दूँगी सूखने के लिए। तो जो मिक्सी वाली कटोरी होती है ना उसको मतलब पीसने के बाद, धोने के बाद थोड़ी सी सुखा लेने से ना अच्छा होता है, वो जल्दी ख़राब भी नहीं होती है, जंग नहीं लगते हैं उसके जो होते हैं ना प्लेट में उसमें, तो ब्लेड में। इसीलिए ना हमें लगे हाथ सभी चीज़ों की सफाई कर लेनी चाहिए, ये आदत हमेशा रखनी चाहिए। और इधर मेरी मिक्स पनीर बन के रेडी हो गई थी। बच्चों लोग को मैंने खाना दे दिया था और ज़्यादा ही लेके आए थे ताकि नाइट में भी चलेगा। इन लोगों को पनीर काफ़ी अच्छा भी लगता है। तो बस शाम होते ही बस, और एक डिमांड काफ़ी दिनों से ही था दोस्तों, बेटे ने काफ़ी दिनों से momos के लिए डिमांड किया था। मैंने यहाँ त्योहारों के चक्कर में मैंने नहीं बनाया था, तो मैंने कहा कि चलो संडे का दिन है, सबकी फरमाइश पूरी हो रही थी, इसको भी मैं बना ही देती हूँ। तो मैंने ना जल्दी से संध्या बत्ती करके मैंने सिंपल सी रोटी बना दी थी, सब्जी रखी हुई थी दिन की पनीर, और यहाँ पे मैं ना बंद गोभी और सोया बड़ी की ही momos बना रही हूँ। फर्स्ट टाइम बना रही हूँ मिक्स वाली, मतलब सब्जी के साथ। तो यहाँ पे बेटी बोल रही थी मम्मी मैं चोक करूँगी, सारे काम मैंने ना बेटे को ही चोक करने के लिए दे दिया था, वो चोक कर दिया था। और मैं यहाँ पे चटनी बनाने के लिए टमाटर, लहसुन और मिर्च को दे दिया था बॉयल होने के लिए। और यहाँ पे बेटी जिद कर रही थी कि मुझे भी करना है, तो देख सकते हो उन्होंने किसने कितना पैसा लगा के कर रही है। तो बस बच्चों की होती है ना, एक करे तो वो भी बोले कि मुझे भी करने दो, उन लोग को मज़ा आता है। तो बस यहाँ पे दोनों की हो गई थी। और ना ऐसा ही चलता है बच्चों लोग को, मैं जब भी कुछ होते हैं ना तो उनकी हेल्प ले ही लेती हूँ, तो काम भी हो जाता है और ना समय सही समय पर भी काम भी हो जाती हैं। तो बस ये समय शाम का समय होता है ना, ये सब खाने का बच्चों लोगों का थोड़ी सी ये सब momos किसको पसंद नहीं है, मेरे दोनों बच्चों को ही momos पसंद आते हैं और घर में बनाना तो उसको कुछ ज़्यादा ही प्यार से ही खाते हैं। तो बस यहाँ पे मेरे देख सकते हो प्याज, लहसुन और यहाँ पे बंद गोभी, सोयाबीन। तो फर्स्ट टाइम बना रही हूँ आज सोयाबीन यानी सोया भेज momos दोस्तों। तो हल्का सा ना इसको फ्राई रोस्ट कर लूँगी, इससे ना इसकी स्टफिंग जो होती है ना काफ़ी टेस्टी भी लगता है और खाने में भी टेस्ट आता है।
तो इसको ना हल्का सा मैं रोस्ट कर दे रही हूँ और ना मेरे ना जो डिनर वाले से काम है ना वो सब हो चुके थे, रोटी वोटी मैंने बना लिया था और ये फटाफट से बनाऊंगी। ये होती है ना गर्मा गर्म ही खाओ तो ही अच्छा लगता है, तो इसीलिए ना सारे काम करके मैं ये बनाने के लिए लग गई हूँ। तो टाइम हो रहे थे सात बज रहे थे और यहाँ पे इसको मैं फ्राई रोस्ट कर लूँगी। तो बस इसमें थोड़ी सी मैं नमक डालूँगी और मैंने इसको ढक दिया था तो अच्छे से ये नरम भी हो गई थी। इसको मुझे फ्राई करना है, हल्की सी रोस्ट करना था, इसको कलर चेंज नहीं करना था। बस इसमें मैंने ना यहाँ पे थोड़ी सी मीठापन लाने के लिए टोमेटो केचप डाली है और कलर को खूबसूरत बनाने के लिए यहाँ पे सोया का मैंने हेल्प लिया है, इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है। तो यहाँ पे स्टेपिंग ना मेरी ऑलरेडी रेडी हो चुकी है दोस्तों और मैंने ना मैदे को गूंद के रख लिया था। तो ये हेल्दी होती है, सिर्फ मैदे के इसके हेल्प लेना पड़ता है और घर में बनाओ ना तो इसमें आप कम तीखा डालो अच्छा लगता है। और बाज़ार में ना थोड़ी सी तीखा कुछ ज़्यादा ही रहता है, यानी लाल मिर्च का ज़्यादा यूज़ किया हुआ रहता है, तो लाल मिर्च सेहत के लिए काफ़ी ख़राब भी होता है। तो घर में बना के खाओ ना तो अच्छा होता है। तो बस बच्चों की डिमांड थी तो मैंने कहा कि चलो आज संडे का दिन है तो ये भी पूरा कर लेती हूँ। तो हम हाउसवाइफों का हर मोम का ना संडे का दिन बिजी का दिन होता है और बच्चों लोग की लेके सबकी कि आज पार्टी हो ही गई हमारे घर में दोस्तों। तो बस यहाँ पे मैंने मैदे को ना लंबे से करके इसको ना मतलब साइज़ के हिसाब से मैं कटिंग कर दे रही थी। इससे ना पूड़ियाँ बना के रख लूँगी और ये जल्दी ही हो जाती है, समय में ही हो जाती है, इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगता। तो मैंने इसे पूड़ियों को ना बेल लिया था और बस स्टफिंग भर रही थी और पानी अच्छी खासी मैंने गर्म होने के लिए दे दिया था। तो ये इजी होता है जब पूड़ियाँ को बेल लो और बस इसको बेटर को फटाफट से इसको भर दो स्टफिंग को और इसकी बस जो भी मोमोज जैसा शेप देना चाहो उसे दे दो। तो मुझे यही शेप अच्छा भी लगता है और इजीली हो जाती है। तो बस यहाँ पे मैंने सारे momos को रेडी कर दिए थे। बस पानी मेरी गर्म हो चुकी थी, बस मैंने इसको डाल दिया है और इसको मैं थोड़ी देर छोड़ दूँगी ताकि ना इसमें अपने ही पता चल जाती है कि momos रेडी हुई है कि नहीं। तो ज़्यादा समय भी नहीं लगता है क्योंकि पानी अच्छा सा खुलता हुआ होना तो जल्दी हो जाती है। तो बस यहाँ पे बच्चों की भी आज संडे की पार्टी हो गई है दोस्तों। तो हमारे घर में आज इसको भी मैंने इसकी भी डिमांड पूरी कर दी है। और दोस्तों आदतें हमारी ऐसी होना तो सारी चीज़ समय में भी हो जाती है, क्योंकि समय के साथ हमें काम, हर काम को निपटाएंगे ना तो सारा काम भी समय में ही हो जाता है। तो बस मैं यही ट्रिक अपनाती हूँ, समय में ही सारी चीज़ों को कर लेती हूँ और जो भी मेरे इजी सा होता है ना तो मैंने हेल्प भी ले लेती हूँ किसी का। तो बस मैंने बच्चों लेके इसमें हेल्प ले लिया था और ये मैं momos मेरी रेडी हो चुकी है, देख सकते हो momos अच्छी खासी रेडी हुई है। और मेरी दूसरी बार मैं यहाँ पे momos दे दूँगी, तब तक ये गर्मा गर्म सर्व कर दूँगी, क्योंकि ये ठंड में ना ये momos ना ऑलरेडी गर्मा गर्म ही अच्छी लगती है।
तो यहाँ पे चटनी भी मेरे बेटे ने पीस दिया था और यहाँ पे momos और चटनी रेडी कर दे रही हूँ, प्लेट लगा दे रही हूँ ताकि बच्चे लोग एंजॉय करके खाएंगे। और ये समय में आराम से हो चुका था, यानी ना साढ़े सात बजे या हो चुकी थी, बस बच्चों लोग की प्लेट लग गई है और उसके पापा कर रहे हैं सर्व, यानी उन लोग सबको अपने लिए भी और बच्चों लोग को भी सर्व कर दे रहे हैं। और इधर मेरी बन भी रही थी। तो यहाँ पे ना सारे काम मेरे हो गए थे, डिनर हो भी गया था। और दोस्तों किचन भी क्लीनिंग हो गई है और को मैं लाइट को करूँगी बंद। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए ब्लॉग के साथ। तो tata bye bye, take care.